तो आज मैं सर्वाइव करने जा रहा हूँ 100 days in a crafters mc skyblock server. जिसको नहीं पता कि crafters mc skyblock server क्या है तो मैं बताता जाऊँ, this is an copy of Hypixel skyblock and इसी के अंदर आज मैं सर्वाइव करने जा रहा हूँ 100 डेज़। एंड हमारे कुछ गोल्स होंगे जो कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। एंड ये सब हमारे गोल होंगे जो कि मुझे कंप्लीट करने पड़ेंगे। एंड गाइज, और ये वीडियो बनाने का मुझे बहुत सारे दिन लग चुके थे, 15 या 16 दिन से ज़्यादा टाइम मुझे लगा था और एडिटिंग करने में बहुत टाइम लग गया था। तो let's start our video. तो मैं अपने बेसिक वाले मिशन ऑलमोस्ट सारे कंप्लीट कर चुका था ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो सबसे पहले मैं अपने मिनियन से यहाँ से सामान लेता हूँ। तो यहाँ पर मनी अर्न करने के लिए मैं सीधा आया तो अपने फार्म के अंदर ताकि थोड़े से मनी अर्न कर सकूँ और स्टार्ट के लिए गाइस मैं अपनी जंगल एक्स वगैरह बाय कर सकूँ, क्योंकि मुझे अपना फोर्जिंग लेवल भी अभी कंप्लीट करना था। एंड यहाँ पर मेरी इन्वेंट्री भर चुकी थी तो मैं इसे बाज़ार के अंदर सेल कर देता हूँ। एंड हमारे पास 2 के कॉइन आ चुके थे, अभी और भी हमें मनी अर्न करने थे तो अगेन से चलते हैं उधर ही। तो मेरे पास बैंक में भी थोड़े मनी पड़े, तो मेरे पास 4 के कॉइन्स हो चुके थे। तो जंगल एक्स हमें ऑलमोस्ट 5 के कॉइन्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं अगेन फार्मिंग करने लग जाता हूँ पैसों के लिए। एंड यहाँ पर मेरे पास 7 के कॉइन आ चुके थे, अब बाय कर सकता हूँ तो मैं अपने लिए जंगल एक्स, तो let's buy. तो यहाँ पर मुझे ये बंदा 9.8 के कॉइन पता नहीं क्यों देता है, ले लेता हूँ मैं, फ्री में मिल रहे थे तो यहाँ से मैं कॉइन ले लेता हूँ। एंड then मैं अपने लिए बाय कर लेता हूँ जंगल एक्स 5 के कॉइन्स के अंदर, तो मुझे मिल जाती है ईजिली। तो सीधा मैं आ जाता हूँ फोर्जिंग करने के लिए अपना लेवल 3। तो आपको मैं ये सारे बेसिक मिशन कंप्लीट करने के बाद मिलता हूँ। तो बेसिक मिशन कंप्लीट करके मैं अपने आइलैंड पे आ चुका था। यहाँ से मैं बना लेता हूँ अपने लिए एक चेस्ट। Then मैं अपने लिए क्राफ्ट करता हूँ एक गोल्डन पिकैक्स। एंड यहाँ पर आके मैं कोबलस्टोन माइन करना शुरू कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास बहुत ज़्यादा कोबलस्टोन आ जाते हैं जिन्हें मैं चेस्ट के अंदर रख देता हूँ। एंड अपने आइलैंड को मैं एक्सपेंड करना शुरू कर देता हूँ ताकि मैं इसके ऊपर एक कोबलस्टोन फार्म बना सकूँ। एंड यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ आपको मैंने कितना अपना आइलैंड एक्सपेंड कर लिया था। तो यहाँ से मैं बाय करता हूँ एक magical water bucket. And guys मैं अपने आइलैंड पे आया हूँ, दिखाता हूँ आपको कोबलस्टोन फार्म की गाइज आउटलाइन। अब इसे गाइज मैं जल्दी जल्दी बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ जैम पड़े होते हैं तो मैं उसे सेल करना शुरू कर देता हूँ। यहाँ से मैं बंदे से लेता हूँ 500 के कॉइन्स। एंड अपने जेंट्स के लिए गाइज बाय करता हूँ विजिटर स्लॉट। Then मैं 5 के कॉइन्स के अंदर बाय कर लेता हूँ अपने लिए माइनर आर्मर इस वाले बंदे से। एंड then इस वाले बंदे से मैं गाइस मैं बाय करता हूँ पिकैक्स अपनी एफिशिएंसी 5 वाली, वो भी गाइस 100 के कॉइन्स के अंदर। पता नहीं मैं क्यों करता हूँ, लेकिन गाइस ये मुझे बंदा अच्छा लगता है इसलिए मैं इसे 100 के कॉइन दे देता हूँ। तो इसे दे देता हूँ गाइस। साथ में इसलिए मैं बाय कर लेता हूँ एक रेस्टोरेंट मिनी लाल 1 का, जो कि मैं अपने आइलैंड के ऊपर प्लेस कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरा कोबलस्टोन फार्म रेडी था, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ एक दफ़ा कैसे वर्क करता है। तो देख सकते हैं गाइस मैं अच्छा खासा कोबलस्टोन माइन कर सकता हूँ। तो जल्दी जल्दी मैं गाइस माइन करने के बाद आपसे मिलता हूँ।
Then यहाँ पर मैं एक और अपना विजिटर स्लॉट सेल करता हूँ इस वाले बंदे को। तो यहाँ पर गाइस इसे हंड्रेड जेम चाहिए थे, तो इससे पहले मैं गाइस हाफ मनी लेता हूँ, तो इसका अपग्रेड करता हूँ। Then guys again से इसके हाफ मनी ले लेता हूँ। एंड मेरे पास guys almost one million coin हो चुके थे, वन पॉइंट फोर मिलियन। तो गाइस अगेन से कोबलस्टोन माइनिंग करने के लिए आ चुका था। फिलहाल मेरे पास अभी कुछ भी नहीं था करने को, तो मुझे अपने सुपर कंपैक्टर की सबसे पहले रेसिपी अनलॉक करनी थी। Then मैं जाता हूँ सीधा अपने ऑक्शन हाउस के अंदर बाय करने के लिए गाइस इंचेंटेड वुड, ताकि मैं अपने लिए गाइस बना सकूँ मीडियम स्टोरी बैग मिनियंस के लिए। तो जैसे ही मैं गाइस अपने दोस्त के पास टीपीए करता हूँ, मेरे पास अभी रेसिपी अनलॉक नहीं हुई थी, तो दोस्त के पास गाइस टीपीए करती ही वो था ग्रेव यार्ड के अंदर। एंड सारे मनी मेरे बैंक के अंदर ही थे। तो जैसे ही मैं जाता हूँ वहाँ से गाइस ज़ोंबी आए थे जो कि मुझे मार देते हैं गाइस। एंड गाइस मैं अपने लॉस कर देता हूँ गाइस सिक्स हंड्रेड के कॉइन्स। एंड गाइस जो मेरे पास वन मिलियन कॉइन्स थे गाइस उड़ चुके थे हाफ सौ। गाइस सिक्स फिफ्टी टू के गाइस कॉइन्स एक दफ़ा गाइस मेरे गायब हो चुके थे अचानक से। एक दफ़ा मुझे अजीब सा तो वो लगता है, लेकिन गाइस बाद में गाइस मैं कंट्रोल कर लेता हूँ। एंड अगेन से गाइस ग्राइंडिंग शुरू कर देता हूँ। तो फिर यहाँ पर मैं ऐसे देता हूँ अपने गाइस लेवल वन के बैग, और गाइस ये मुझे क्राफ्ट कर देता है लेवल टू के। तो यहाँ से लेने के बाद सीधे चलता हूँ अपने मिनट्स के लिए। एंड सारे बैग मैं अपने मिनट्स के अंदर प्लेस कर देता हूँ। Then compactor के लिए मैं इस बंदे से ले लेता हूँ एक रेड स्टोन। मेरी रेसिपी अभी तक अनलॉक नहीं हुई थी, तो उससे मैंने ले लिया था एक रेड स्टोन अपने कंपैक्टर के लिए। एंड अगेन से आके मैं अपने आइलैंड पे कंपैक्टर ले लेता हूँ और गाइस अपने मिनट के अंदर प्लेस कर देता हूँ। एंड मैंने ओक लोग लगाई थी जो कि गाइस हंड्रेड के बिड चली गई थी शकील नाम के बंदे की तरफ से, तो थैंक यू सो मच। तो एक दफ़ा मैं आपको उसका आइलैंड दिखाता हूँ, ये इसकी कलेक्शन है जो गाइस मैं आपको स्पीड के अंदर दिखाऊंगा। मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ, जस्ट छोटी सी वीडियो है, तो थोड़ा सा दिखाता हूँ गाइस इसका। तो गाइस कलेक्शन बंदे ने बहुत अच्छी बनाई हुई थी। तो इस कारण देखने के बाद दोबारा अगेन से मैं आ चुका था अपनी कोबलस्टोन माइनिंग पे। एंड मेरे पास गाइस अच्छा खासा सामान हो चुका था। Then बाद में मैं अपने सारे निकाल लेता हूँ कोबलस्टोन वगैरह। एंड गाइस साथ में अपना रेस्टोरेंट एंड क्राफ्ट कर लेता हूँ कम्पैक्टर्स। और कम्पैक्टर को मैं गाइस अपने मिनट के अंदर प्लेस कर देता हूँ। एंड अगेन से मैं गाइस बहुत ज़्यादा कम्पैक्टर्स वगैरह बनाता हूँ ताकि मैं उसे ऑक्शन हाउस के अंदर सेल कर सकूँ। तो यहाँ पर अगेन मैं कम्पैक्टर बनाता हूँ, चलता हूँ सीधा अपने ऑक्शन हाउस के अंदर। तो मैं एक कम्पैक्टर टेन के का सेल कर देता हूँ यहाँ पर। तो सारे कम्पैक्टर मैं जल्दी ही लगा देता हूँ अपने ऑक्शन के अंदर। तो फ्री टाइम के अंदर मैं बाय करता हूँ कोबल स्टोन फोर्टी के का स्टैक। एंड बाद में गाइस से फिफ्टी के या सिक्सटी के का स्टैक मैं सेल कर देता हूँ सुपर कंपैक्टर बनाने के बाद। यानी कि एक किस्म में फ्लिपिंग कर रहा था। तो अगेन से मैं कोबल स्टोन माइन करता रहता हूँ। एंड साथ साथ गाइस मैं कोबल स्टोन भी बाय कर रहा था इंचेंटेड वाला, ताकि गाइस उसे मैं कंपैक्टर सुपर कंपैक्टर अंदर क्राफ्ट कर सकूँ। एंड यहाँ पर मेरे सारे कंपैक्टर गाइस सेल हो चुके थे। तो यहाँ से निकाल लेते हैं वन थर्टी के कॉइन्स हमारे पास आ चुके हैं, जिन्हें मैं बैंक के अंदर जल्दी डिपॉजिट करा देता हूँ। तो काफ़ी दिन के बाद मेरे पास सामान आ चुका था कि मैं अपना सुपर कंपैक्टर थ्री थाउजेंड बना सकूँ। तो सारा सामान मैं निकाल लेता हूँ एंड क्राफ्ट कर लेता हूँ अपने लिए सुपर कंपैक्टर थ्री थाउजेंड।
एंड उसे भी अपने ऑक्शन हाउस के अंदर सेल कर देता हूँ, जो कि गाइस लगाते ही सेल हो जाता है। तो उससे मैं गाइस अपने मनी क्लेम कर लेता हूँ गेन से। एंड ऑक्शन हाउस पे मैंने बिड लगाई हुई थी, मेरे एक बंदा गाइस हमें वन मिलियन कॉइन की गाइस बिड कर देता है, जो कि बाद में उसके मैं कॉइन वापस कर देता हूँ। एंड ऐसे गाइस मैं सामान सेल करता रहा हूँ बहुत दिन तक और मेरे पास अच्छा खासा कॉइन्स वगैरह आ चुका था। एंड हमारा गोल था गाइस फाइव मिलियन कॉइन्स करने का, लेकिन फिलहाल तो हमारे पास बहुत कम कॉइन्स थे। तो यहाँ से ऐसे डेली मैं क्लेम करता था सामान अपना। और गाइस यहाँ पर हमारी बिड देखे किसने जीती, तो इसके मनी गाइस मैं बाद में इसे वापस भी कर देता हूँ क्योंकि मैं रखना नहीं चाहता था। तो यहाँ पर गाइस दोबारा से बैंक में डिपॉजिट कर देते हैं सारे मनी। देन अगले दिन मैं अगेन से अपने मिनन को लूटने लग जाता हूँ। एंड उसी लूट के मैं अपने ऑक्शन हाउस में गाइस अगेन से लगाता हूँ ताकि वो सेल हो जाए जल्दी जल्दी से। देन मैं आया तो अपने अपने मिनट स्लॉट की तरफ, क्योंकि मुझे मिनट स्लॉट भी क्राफ्ट करने थे। तो यहाँ पर मैं मिनट क्राफ्ट करने लग जाता हूँ हर किस्म के। तो मैंने सारे रिसोर्सेज वगैरह कलेक्ट कर लिए थे, अब बारी थी इनको क्राफ्ट करने की, तो इनको मैं जल्दी क्राफ्ट कर लेता हूँ जितने मेरे पास रिसोर्सेज पड़े हैं। तो मुझे टोटल करने थे गाइस टेन मिनट स्लॉट, जिसके लिए मुझे बहुत सारे मिनियन क्राफ्ट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर शुरू कर दिए मैंने क्राफ्ट करने सारे मिनियन अपने। सबसे पहले मैं सारे वुड वगैरह वाले कर रहा था, बाद में फार्मिंग वाले करेंगे। एंड गाइस एंड पे जाके हम अपने गाइस करेंगे सारे माइनिंग वाले भी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले wheat, potato and guys carrot वाले भी कर लेता हूँ जल्दी जल्दी सारे। मेलन मिनियन अनलॉक करने के लिए मैं आ जाता हूँ अगेन से फार्मिंग वाली जगह पे। एंड यहाँ पर मेलन का मिनियन भी अनलॉक कर लेता हूँ मैं। एंड अगेन से गाइस मैं पोटैटो माइन करने लग जाता हूँ ताकि मैं अपना लेवल फोर का मिनियन भी क्राफ्ट कर सकूँ। एंड मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड साथ में लेवल फोर का गाइस मैं कैरेट मिनियन भी क्राफ्ट कर लेता हूँ साथ में ही। तो एंड अगेन से मैं कोबलस्टोन माइनिंग लग गया था। एंड अगेन से थोड़ी सी फ्लिपिंग करता हूँ मैं। एंड देन मैं अगेन से आ जाता हूँ अपने मिनियन के लिए स्टोरी बैग बनाने के लिए, क्योंकि मेरे गाइस और मिनियन मेरे पास आ चुके थे। तो मेरी रेसिपी अनलॉक नहीं हुई थी, तो मैं जस्ट को सामान दे देता हूँ। अगेन से गाइस वो क्राफ्ट कर देता है मीडियम के अंदर। एंड गाइस यहाँ से मैं पिकअप्स लेता हूँ अपनी लेजी वाली फ्री के अंदर। तो यहाँ से जल्दी पिकअप्स उठाते हैं गाइस, इसे वापस कर देते हैं। एंड हमें मिल जाएगी एफिशिएंसी थ्री और गाइस स्मेल्टिंग टच वाली पिकअप्स फ्री के अंदर। देन मैं अपने सबसे पहले अनलॉक करता हूँ अपना एमरल्ड वाला मिनियन।
एंड then अपना डायमंड वाला मिनियन भी मैं अनलॉक कर लेता हूँ। ये सब कुछ करने के बाद मेरे पास कोबलस्टोन वगैरह काफ़ी जमा हो चुका था, तो अगेन से मैं उसे सुपर कंपैक्टर के अंदर कन्वर्ट कर देता हूँ। एंड अगेन से गाइस ऑक्शन हाउस जाकर उसे मैं सेल कर देता हूँ, क्योंकि ये अच्छी खासी ट्रिक थी अपनी मनी अर्न करने की स्टार्टअप के लिए। तो यहाँ से क्राफ्ट करके अगेन से मैं अपने ऑक्शन हाउस के अंदर लगा देता हूँ। एंड अगेन से मैं डायमंड माइनिंग के लिए चले जाता हूँ अपने मिनियन अनलॉक करने के लिए, क्योंकि फ़िलहाल मेरी रेसिपी अनलॉक नहीं हुई थी। एंड थोड़ी देर बाद गाइस हमारी रेसिपी में अनलॉक हो जाती है। एंड अगेन से मैं आ जाता हूँ अपने लैपिस वाली जगह पे अपना लैपिस मिनियन अनलॉक करने के लिए। उसके बाद गाइस गोल्ड वाला मिनियन अनलॉक करता हूँ मैं अपना, एंड साथ में गाइस अपना आयरन वाला मिनियन भी मैं अनलॉक कर लेता हूँ। थोड़ा सा ऑब्सीडियन, थोड़ी सी बुक्स वगैरह। एंड गाइस मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ अपने लिए इंचेंटमेंट टेबल और इसे प्लेस करके गाइस अपनी टेलीकिनेसिस वगैरह इंचेंटमेंट लगा लेता हूँ पिकैक्स के अंदर एंड एफिशिएंसी थ्री डायमंड वाली पिकैक्स के अंदर, ताकि मैं जल्दी काम कर सकूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैं क्राफ्ट करता हूँ अपना गोल्ड मिनियन, then अपने लिए क्राफ्ट करता हूँ आयरन मिनियन, then craft करता हूँ अपने लिए लैपिस मिनियन और गाइस सारी क्राफ्ट कर लेता हूँ अपने एक्सपी बोतल एंड साथ में diamond minion. And auction house में हमारा सारा सामान सेल हो चुका था, इसे मैं क्लेम कर लेता हूँ। एंड गाइस अगेन से मैं एक सुपर कंपैक्टर बना लेता हूँ, जिसे मैं अगेन से गाइस ऑक्शन हाउस के अंदर लगा देता हूँ। एंड हमारे पास गाइस कौन भी अच्छे खासे आ चुके थे, तो हमारे पास फोर मिलियन हो चुके थे गाइस, वन मिलियन और चाहिए थे। अगेन से मैं गाइस मेलन फार्मिंग के लिए आया तो अपने मिनियन का लेवल अपग्रेड करने के लिए। एंड इसका लेवल गाइस मैं अपग्रेड कर देता हूँ लेवल थ्री तक। एंड अगेन से गाइस दूसरे मिनियन अनलॉक करने थे तो मैं वो अभी आया हूँ। तो यहाँ पर sheep minion guys, cow minion, सारे मैंने मिनियन अनलॉक कर लिए थे, इन्हें क्राफ्ट भी कर लेते हैं। Then मैं अपने लिए शुगर मिनियन अनलॉक करने लग जाता हूँ। तो यहाँ पर हमारा लगाया वो सुपर कंपैक्टर सेल हो जाता है, मैं क्लेम कर लेता हूँ। ऑक्शन हाउस में अगेन से इंचेंटेड रेडस्टोन लगा देता हूँ। एंड हमारे पास गाइस कॉइन हो चुके थे फोर पॉइंट सिक्स मिल और फोर पॉइंट सिक्स मिलियन हो चुके थे कॉइन्स। जस्ट गाइस फोर हंड्रेड के कॉइन्स हमें और चाहिए थे, तो यहाँ पर मिलियन भी गाइस सतारह चाहिए थे और क्राफ्ट करने थे, और हमारा गाइस दसवां स्लॉट अनलॉक हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आया हूँ अपनी आयस माइनिंग के लिए एंड इसे भी क्राफ्ट कर लेते हैं मिनियन को जल्दी जल्दी। Then थोड़ी सी मैं फ्लिपिंग वगैरह करता हूँ इस बंदे से गाइस थ्री फिफ्टी के मैं बाय करके मैं थ्री सेवेंटी एट के गाइस सेल कर देता हूँ अपने ऑक्शन हाउस के अंदर। Then auction house में गाइस मैं बाय करता हूँ गाइस थ्री हंड्रेड के का कोई सेल कर रहा था, तो मैं दस सुपर कंपैक्टर बाय कर लेता हूँ, जिसे बाद में गाइस मैं सेल कर देता हूँ ईजिली थ्री ट्वेंटी के का एक। एंड गाइस मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट उसके अंदर हो जाता है। तो यहाँ पर गाइस दिखा रहा हूँ मैं आपको प्रॉफिट अपना ऑक्शन हाउस खोल कर। एंड गाइस देखे सारे मैंने लगा दिए थे, तो ये सारे सेल हो जाते हैं हमारे। एंड हमारे पास four point one million coins थे। एंड गाइस हमारे बैंक के अंदर भी कुछ पड़े थे कॉइन्स।
तो यहाँ पर हमारे पास कॉइन हो चुके थे total 4.8 million coins and again से मैंने सामान लगाया था, वो भी हमारा सेल हो जाता है। एंड गाइस हमारे यहाँ पर गाइस कॉइन सारे कंप्लीट हो जाते थे, हमारा नेक्स्ट वाला चैलेंज भी कंप्लीट हो गया था। अब गाइस हमारा चैलेंज है नेक्स्ट वाला, अपने लिए मिनट स्लॉट अनलॉक करने हैं। तो यहाँ पर गाइस कॉइन्स मैं बाय करने लग जाता हूँ अपग्रेड वगैरह मिनट्स के एंड इसका गाइस लेवल अप कर देता हूँ सारे मिनट्स का, ताकि मेरे और ज़्यादा मिनट स्लॉट अनलॉक हो सके। एंड हमारा गोल था गाइस दस मिनट स्लॉट का, उसे भी जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं। मैं काफ़ी सारे मिनट अनलॉक करता हूँ और ज़्यादा। एंड ये हमारा लास्ट मिनट था, तो मैं लैपिस मिनट गाइस लेवल टू का कर देता हूँ। एंड हमारे दस मिनट स्लॉट गाइस हो चुके थे अनलॉक, आप साइड पर देख सकते हैं। नेक्स्ट गोल था हमारा एक अच्छा सा आर्मर, तो मैं एक max skill magma armour buy कर लेता हूँ वन मिलियन कॉइन्स के अंदर। अगर मैं अपनी एचपी की बात करूँ तो गाइस नाइन फोर्टी फोर HP हो चुकी है गाइस। तो अब मुझे चाहिए थी एक अच्छी सी सोर्ड जिससे मैं गाइस किल कर सकूँ ईजिली अपना टायर थ्री सोलो। तो सबसे पहले तो मुझे चाहिए थी अपने लिए रेवनेंट सोर्ड। तो फिर क्या था, मैं लग गया गाइस काम करने के लिए। तो बाद में एक बंदे से गाइस मैं सब्सक्राइबर से लेता हूँ सोर्ड थोड़ी देर के लिए। एंड अगेन से गाइस मैं यहाँ पर सिलेक्ट करना शुरू कर देता हूँ। गाइस मैं सीधा आपको ले जाता हूँ लेवल थ्री पे। तो यहाँ पर मेरा लेवल टू भी कंप्लीट हो चुका था। एंड गाइस यहाँ पर मैं ऐसे देता हूँ अपना सामान और गाइस मुझे क्राफ्ट करके देता है वांड ऑफ हीलिंग, तो इसे मैं ले लेता हूँ। एंड ऐसे करते करते हमारा लेवल थ्री कंप्लीट हो चुका था। अब मैं क्राफ्ट कर सकता था अपने लिए रेवनेंट सोर्ड, लेकिन मुझे चाहिए था क्रिस्टलाइज हार्ट, जो कि गाइस नीलू मुझे सिर्फ 500 कॉइन का दे दे देता है, पता नहीं क्यों देता है, लेकिन दे देता है। Thank you so much for helping. तो इससे हार्ट लेने के बाद मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ अपनी रेवनेंट सोर्ड, क्योंकि गाइस इससे ईजिली मैं टायर थ्री को मार सकता था। हमारा ये वाला भी गोल कंप्लीट हो जाता है। एंड इससे मैं लगा लेता हूँ मैं इंचैंटमेंट वगैरह अपने आर्मर वगैरह पे गाइस। एंड साथ में मैं ले लेता हूँ बहुत सारी एक्सपी बोतल वगैरह, ताकि मैं ईजिली अपने आर्मर को इंचैंट कर सकूँ और सोर्ड को भी। एंड हमारा एक और गोल भी था जगह सारी स्किल्स के अंदर टेन लेवल करना है, और हमारी सिर्फ यही वाली स्किल रह गई थी कि इसमें लेवल टेन हो जाएगा। एंड हमारा सारा गाइस करने के बाद यानी हर इंचैंटमेंट मैंने अपनी चीज़ों पर लगा ली थी। एंड मैं फुल तरीके से रेडी हो चुका था टायर थ्री को मारने के लिए। एंड हमारा यहाँ पर गाइस देख सकते हैं लेवल टेन हो चुका था इंचेंटिंग वाला, हमारा एक और गोल भी कंप्लीट हो चुका था। मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ सारी स्किल्स वगैरह, तो यहाँ पर स्किल देख सकते हैं सारी दस हो चुकी थी हमारी। एंड अब मैं आगे आ चुका था, बंदे को पैसे मैंने वापस कर दिए थे जिसने मेरे मेरे ऑक्शन हाउस पे गाइस बिड की थी सोर्ड पे वन पॉइंट फोर मिलियन कॉइन की, तो इससे मैं पैसे वापस कर देता हूँ। इसका पैसे वापस करने के बाद मैं आ जाता हूँ टायर थ्री को सोलो मारने में, लेकिन गाइस पहली दफ़ा मैं हार जाता हूँ, पता नहीं क्यों हार जाता हूँ गाइस लैग की वजह से। एंड अगेन से मैं जब आता हूँ तो अगेन से मैं हार जाता हूँ। Then मुझे याद आता है कि मैंने अपने लिए वांड ऑफ मैंडिंग तो क्राफ्ट की नहीं, तो मैं यहाँ से एक बाय करता हूँ रेवेनेंट। एंड साथ में गाइस एक स्टैक बाय कर लेता हूँ इंचांटेड डार्क वुड। एंड हमारे लिए क्राफ्ट करता हूँ wand of mending. And again से मैं बॉस को मारने लग जाता हूँ। एंड इस दफ़ा गाइस मैं ईजिली अपने बॉस को मार देता हूँ। एंड हमारा ये वाला भी गोल कंप्लीट हो चुका था। एंड हमारा रह गया था गाइस लास्ट गोल, एक अच्छा सा आइलैंड। तो यहाँ पर मैं सारा आइलैंड अपना तोड़ देता हूँ। अब गाइस मुझे बनाना था कुछ तो अजीब सा, यानी कि कुछ यूनिक सा, तो मैं यहाँ पर सोचने लगता हूँ डिज़ाइन वगैरह। तो बहुत सोचने के बाद गाइस मेरे जहन में एक डिज़ाइन आता है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले मेरा आइलैंड ऐसा दिख रहा था डिज़ाइन करने से पहले।
तो यहाँ पर मैं अपना आइलैंड बनाना चाहता था एक गोल शेप में, तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, मैं खुद बना रहा हूँ, लेकिन बहुत से बंदे कहेंगे कि आपने खुद नहीं बनाए थे, इसलिए मैं सिर्फ एक ही सर्कल बनाता दिखाऊंगा कि सारे सर्कल वगैरह मैंने खुद ही बनाए थे। तो मैंने यूट्यूब वगैरह से गए ट्यूटोरियल वगैरह देख के बनाए थे। तो यहाँ पर मुझे ज़बानी बनाने आ चुका था, यानी कि मैं अब वीडियो देखे बगैर बना सकता था। तो यहाँ पर मैं बनाने वाला था फाइव सर्कल्स, एक सेंटर में एंड गाइज बाकी चार उसके साइड बाय साइड। तो मैं दिखाता हूँ यहाँ पर। तो मैंने सारे गाइज लेडर वगैरह बना ली थी, अब इसमें अंदर फिलिंग वगैरह करनी थी तो वो भी कर लेता हूँ। तो एक दफ़ा कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये आइलैंड कैसा लगा, कैसा डिज़ाइन लगा मेरा। तो अब जल्दी फिलिंग कर लेते हैं इसकी। तो फिलिंग मैंने कर ली थी, अब इसके आसपास गाइस डिज़ाइनिंग वगैरह कर लेते हैं लीव्स के मदद से। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा था अलग अलग टाइप की लीव्स एंड इसी के साथ मेरा गाइस ये सारा कुछ कंप्लीट हो जाता है। अब गाइस इसके अंदर गाइस चेस्ट रूम वगैरह स्टैचू वगैरह हम बनाएंगे गाइस नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर। अगर इस वीडियो पे अच्छा सपोर्ट रहा तो टू हंड्रेड ए की वीडियो भी आएगी, तो उसके अंदर हम और अच्छे अच्छे आर्मर वगैरह अनलॉक करेंगे। एंड गाइस इस वीडियो को बनाने में सीरियसली मुझे पंद्रह से ज़्यादा दिन लग चुके थे। एंड गाइस एडिटिंग करते हुए मुझे दो या तीन दिन लग गए थे, क्योंकि सब कुछ मैंने किया है गाइस जस्ट मोबाइल पे। तो स्टोरेज का बहुत ज़्यादा मसला बना था, लेकिन मैंने कैसे भी करके मैनेज कर लिया था। एस डी कार्ड में बार बार गाइस ट्रांसफ़र करके दोबारा से गाइस मुझे बनाना पड़ता था। एंड अगर आपको यकीन नहीं आता तो साइड पर डेट चेक कर सकते हैं। शुरू में जाके एक तरीके से मैंने रिकॉर्डिंग शुरू की थी एंड आज मुझे पंद्रहवां दिन था। तो ये सौ दिन से ज़्यादा भी हो सकते हैं माइनक्राफ्ट या सौ दिन से कम भी हो सकते थे, I don't know के। एंड हमारा ये सारा कुछ कंप्लीट हो चुका था। And thank you so much for watching this video. तो सभी को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।
Sasta Cinematic Shoot in Mobile.